नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel rewantraj mathematics में। साथियों, रीट 2022 के लिए आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं साइकोलॉजी के एक महत्वपूर्ण सिद्धांत के बारे में, जो कि है सामाजिक सांवेगिक विकास का सिद्धांत या सामाजिक सांवेगिक विकास का पारिस्थितिकी परक सिद्धांत। देखिए, ये सिद्धांत बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो इसके प्रवर्तक कौन हैं? प्रवर्तक है यूरी ब्रॉनफेनब्रेनर। क्या नाम है प्रवर्तक का? यूरी ब्रॉनफेनब्रेनर। कई किताबों में ये सिद्धांत दिया हुआ नहीं है, कई किताबों में है। इंपॉर्टेंट है, इस सिद्धांत को आपको पढ़ना जरूरी है। अमेरिका के ये मनोवैज्ञानिक थे यूरी ब्रॉनफेनब्रेनर। इस सिद्धांत के अन्य नामों की बात करें तो एक है जैव पारिस्थितिकी मॉडल और इसे ही बायो इकोलॉजिकल मॉडल भी कहते हैं। तो सिद्धांत का क्या नाम है? सामाजिक सांवेगिक विकास का पारिस्थितिकी परक सिद्धांत। प्रवर्तक है यूरी ब्रॉनफेनब्रेनर अमेरिका के। अन्य नाम जैव पारिस्थितिकी मॉडल या बायो इकोलॉजिकल मॉडल। देखिए इंपॉर्टेंट क्या है, इन्होंने बालक के विकास या मानव विकास के लिए पर्यावरण तल के पांच स्तर बताए हैं और ये स्तर अभी जो हाल ही में कई एग्जाम हुए हैं उनमें इससे संबंधित सवाल पूछा गया है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये रहने वाला है। देखिए पांच स्तर कौन-कौन से हैं, तो बालक के विकास के लिए पर्यावरण तल के पांच स्तर में सबसे पहला स्तर आता है लघु मंडल। एक नंबर पे कौन सा आता है? लघु मंडल। इंग्लिश नाम भी याद रखना है, माइक्रो सिस्टम। परीक्षा में लघु मंडल लिखा हुआ आ सकता है, माइक्रो सिस्टम भी लिखा हुआ आ सकता है। तो लघु मंडल में क्या होता है? बालक का प्रथम स्तर है ये विकास का। इसमें क्या-क्या आता है? इसमें माता-पिता, दादा-दादी, पड़ोसी, परिवार, शिक्षक, मित्र, विद्यालय आदि आते हैं। तो आपसे सीधा ही सवाल पूछा जाएगा, बालक के विकास के अंतर्गत लघु मंडल या माइक्रो सिस्टम में आते हैं माता-पिता, परिवार आदि, इस प्रकार से। और ऑप्शन दे देगा माता-पिता का कार्यस्थल आदि, पारिवारिक अनुभूतियां आदि, इस प्रकार के ऑप्शन आएंगे। तो इसमें माता-पिता, दादा-दादी, पड़ोसी, परिवार, शिक्षक, मित्र, विद्यालय आदि आते हैं। किसमें? लघु मंडल या माइक्रो सिस्टम में। चलिए जी, दूसरा आप यहाँ पर देख रहे हैं, दूसरा है मध्य मंडल। कौन सा है? मध्य मंडल, जिसे मीजो सिस्टम कहा जाता है। ध्यान रखना, इंग्लिश नाम मीजो सिस्टम या मध्य मंडल। इसमें क्या क्या आएगा? इसमें आएगा परिवार, पास पड़ोस आदि के आपसी संबंध। जो परिवार, या मित्र या पास पड़ोस के जो आपसी संबंध है वो आएंगे किसमें? मध्य मंडल में। ये परिवार, पास पड़ोस आदि किसमें आएंगे? ये तो आएंगे लघु मंडल में, लेकिन इनके जो आपसी संबंध है, रिलेशन है, वो आएंगे मध्य मंडल में। बच्चों की पारिवारिक अनुभूतियां, विद्यालय व साथी संगी की अनुभूतियां इसके अंतर्गत आएगी। मित्र के संग अनुभूतियां या विद्यालय की अनुभूतियां, बच्चों की परिवार के अंतर्गत जो अनुभूतियां हैं उनके अनुभव है वो किस में आएंगे? मध्य मंडल के अंतर्गत आएंगे। पहला लघु मंडल, दूसरा मध्य मंडल, तीसरा जो है वो है इस तरह आपका बाह्य मंडल, जिसे एक्सो सिस्टम कहते हैं। बाह्य मंडल या एक्सो सिस्टम। देखिए इसमें क्या होता है, बालक इसमें प्रत्यक्ष रूप से नहीं जुड़ा होता है। बाह्य मंडल में जो बालक है वो प्रत्यक्ष रूप से नहीं जुड़ा होता है। इसमें बालक के माता पिता का कार्यस्थल, देखिए कार्यस्थल से बालक जो है डायरेक्ट इसमें जो है जुड़ा हुआ नहीं रहता है। धार्मिक स्थल, परिवार की आर्थिक स्थिति, स्वास्थ्य व कल्याण केंद्र इसमें आएंगे। तो बाह्यमंडल में क्या आएगा? पहला, पहली बात ये ध्यान रखनी है कि इससे बालक प्रत्यक्ष रूप से नहीं जुड़ा होता है। माता पिता का कार्यस्थल, धार्मिक स्थान, परिवार की आर्थिक स्थिति, स्वास्थ्य व कल्याण केंद्र इसमें शामिल होंगे। चलिए चौथा जो है स्तर वो है बृहत मंडल, ये इसे मैक्रो सिस्टम कहते हैं। देखिए पहला लघु मंडल था माइक्रो सिस्टम, और ये चौथा है बृहत मंडल मैक्रो सिस्टम। बाहरी या ऊपरी स्तर इसे कहते हैं। इसमें सांस्कृतिक मूल्य, सामाजिक प्रथाएं, देश, कानून आदि आते हैं। तो ये सीधा सवाल यहाँ से पूछा जाता है, सांस्कृतिक मूल्य, सामाजिक प्रथाएं किस स्तर के अंतर्गत आएगी? यूरी बर्नफेनबैनर के अनुसार तो बृहत मंडल में आएगी, मैक्रो सिस्टम के अंतर्गत ये आएंगे। ठीक है, लास्ट है आपका लघु सॉरी घटक मंडल। पांचवा क्या है? घटक मंडल, इसे क्रोमो सिस्टम भी कहते हैं। इसमें छात्रों की सामाजिक ऐतिहासिक अवस्थाएं सम्मिलित है। इसमें देखिए आप ऐसे याद रखना, संचार के साधन जितना भी है, संचार के साधन ये इसमें आएंगे। कंप्यूटर, मोबाइल एवं संचार के साधन आदि इसमें आते हैं। तो प्यारे साथियों, उम्मीद करता हूं आपके समझ में आया होगा ये सिद्धांत। सामाजिक सांवेगिक विकास का पारिस्थितिक सिद्धांत किसने दिया? यूरी बर्नफेनबैनर ने, अमेरिका के मनोवैज्ञानिक थे। इस सिद्धांत के अन्य नाम है जैव पारिस्थितिकी मॉडल या बायो इकोलॉजिकल मॉडल। मानव विकास या बालक विका, बालक के विकास के लिए पर्यावरण तल के पांच स्तर बताए हैं: लघु मंडल, मध्य मंडल, बाह्य मंडल, बृहत मंडल और घटक मंडल। ठीक है साथियों, तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करें। इसी प्रकार के वीडियो आपको इस चैनल से मिलते रहेंगे। मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, thank you.